So hey guys welcome back to a new video. यार आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड इंफॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि आज हम जानने वाले हैं कि आप कैसे 10th का और 12th का result देख सकते हो केवल केवल roll number से। अगर आपको roll number पता है तो आप result देख सकते हो 10th का या फिर 12th का। नाम से और फादर नेम से नहीं निकलेगा result, आपको सिंपली एटलीस्ट कम से कम आपको roll number तो पता होना चाहिए, तभी यहाँ पर आपका result निकलेगा। Date of birth नहीं पता है कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी जानते हैं कि आप कैसे बिना date of birth के यहाँ पर result देख सकते हो। तो सिंपली आपको अपना गूगल क्रोम ओपन करना है। अगर आप डेस्कटॉप में देख रहे हो तो आपको सिंपली वही है, गूगल क्रोम ओपन करना है, और अगर आप फोन पे देख रहे हो तो आपको फोन पर भी गूगल क्रोम ओपन करना है, लेकिन वहां पर आपको थ्री डॉट्स देखने को मिलेंगे ऊपर राइट साइड में। तो सिंपली आपको उन पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डेस्कटॉप साइट का, आपको सिंपली उस पर टिक कर देना है। उससे होगा क्या, इससे आपका जो वेब पेज रहेगा वो डेस्कटॉप पेज में कन्वर्ट हो जाएगा। अभी आपको करना है क्या है, अभी आपको सिंपली गूगल पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको HBSE search करना है। HBSE search करने के बाद में आपको सबसे पहले लिंक पर क्लिक कर देना है। सबसे पहले लिंक पर क्लिक करने के बाद में आपको मेन वेबसाइट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर साइट ओपन हो चुकी है। तो अभी आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा ऑनलाइन रीचेकिंग का, ठीक है। आपको सिंपली इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पर एक चीज देखने को मिलेगी जो कि लास्ट डेट रहेगी रीचेकिंग की। आप यहाँ पर देख सकते हो ये लास्ट डेट है रीचेकिंग की। आपको सिंपली इसको करना है क्लोज। इसको क्लोज करने के बाद में आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। आपको सबसे पहले पर क्लिक करना है और अभी मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि अगर आप 12th का result देखना चाहते हो तो आपको सीनियर सेकेंडरी करना है सिलेक्ट, और अगर आप 10th का result देखना चाहते हो तो आपको सिंपली सेकेंडरी एग्जामिनेशन को करना है सिलेक्ट, ठीक है। उसके बाद में आपको नेक्स्ट आना है। नेक्स्ट आपको roll number पूछ रहा है तो आपको सिंपली roll number यहाँ पर इंटर कर देना है। उसके बाद में आपको नीचे आना है। नीचे आपको यहाँ पर पूछेगा कि आपको क्या करना है, री एवोल्यूशन का फॉर्म भरना है या फिर आपको रीचेकिंग का करना है। तो सिंपली आपको रीचेकिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद में जो आपको कोड दिख रहा है ये वाला कोड आपको सिंपली इसको यहाँ पर इंटर कर देना है। इसको इंटर करने के बाद में आपको सिंपली करना है क्या है, नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रजिस्टर का, आपको सिंपली इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो मैं सिंपली इस पर क्लिक कर देता हूं। तो अभी आप यहां पर देख सकते हो, यहां पर आपको roll number देखने को मिल जाएगा, यहां पर आपको नेम मिल जाएगा स्टूडेंट का और यहां पर फादर नेम मिल जाएगा स्टूडेंट का। और नीचे आपको मार्क्स देखने को मिल जाएंगे कि आपको कौन से सब्जेक्ट में कितने मार्क्स मिले हैं। यहाँ पर थ्योरी मार्क्स हैं और यहाँ पर इंटरनल मार्क्स हैं। तो आपको सिंपली इनको यहाँ पर जोड़ करना है, ठीक है, ऐड करना है आपको सिंपली 48 प्लस 20 इक्वल टू यहाँ पर आपको लिखना है। उसके बाद में आपको नीचे सब में ऐसे ही करना है, ठीक है। यहाँ पर सबको प्लस करने के बाद में, ऐड करने के बाद में आपको करना क्या है, जो आपका टोटल निकला है, मान के चलो आपने इसको ऐड किया प्लस ट्वेंटी किया, 43 प्लस 19, 59 प्लस 19, आपने सबको यहाँ पर ऐसे ऐसे जोड़ करते चले गए। उसके बाद में जो टोटल यहाँ पर निकला है उस टोटल में से आपको माइनस करना है उस सब्जेक्ट को जिस सब्जेक्ट में आपके सबसे कम नंबर है। तो 39 प्लस में 19 आपको जो यहाँ पर नंबर मिले हैं आपको इसको माइनस कर देना है टोटल नंबर्स में से। फिर जो आउटपुट निकलेगा, जो टोटल मार्क्स आपके निकलेंगे, उसको आपको डिवाइड करना है फाइव से, तो आपकी परसेंटेज वो रहने वाली है। समझ गए? ठीक है भाई। तो ऐसे आप देख सकते हो रिजल्ट 10th का। उसके बाद में देखो ये जो माइनस वाला सीन है ये केवल 10th class में होता है। अगर आप 12th का result देख रहे हो तो 12th के result में आपको किसी सब्जेक्ट के मार्क्स को माइनस करने की जरूरत नहीं होती है। ये केवल 10th में होता है क्योंकि 10th में हम एक सब्जेक्ट को एक्स्ट्रा लेते हैं जो कि यहाँ पर छह सब्जेक्ट है, वैसे होने चाहिए पांच, ठीक है। तो जिस सब्जेक्ट में सबसे कम नंबर होते हैं उसको हम यहाँ पर माइनस कर देते हैं टोटल मार्क्स में से। आ गया समझ? अभी देखो, अभी हम देखते हैं कि आपको कैसे देखना है 12th का result. तो 12th का result देखने के लिए आपको सिंपली यहां पर क्लिक करना है एंड आपको यहां पर सीनियर सेकेंडरी करना है। उसके बाद में इसको क्लोज करते हैं हम। फिर आपको यहां पर करना है roll number इंटर, तो roll number मैं यहां पर इंटर कर देता हूं। फिर आपको सिंपली नीचे आना है और यहाँ पर रीचेकिंग करना है। फिर आपको यहाँ पर जो कोड है अपना वो सिंपली आपको यहाँ पर इंटर कर देना है, ठीक है। कोड इंटर करने के बाद में आपको रजिस्टर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो अभी आप यहाँ पर देखो, अभी यहाँ पर जो result है वो निकल के आ गया है, roll number आ गया है, नेम आ गया है, फादर नेम आ गया है और यहाँ पर मार्क्स आ चुके हैं 12th के बच्चे के, ठीक है, केवल केवल roll number से। तो आप ऐसे निकाल सकते हो किसी का भी result केवल roll number से। तो वीडियो कैसी लगी है comment करके जरूर बताना, अच्छी लगी है तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। मिलते हैं नई वीडियो के साथ और मिलेंगे तब जब आप सब्सक्राइब करोगे चैनल को। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर दबा दो। मिलते हैं, बाय।